नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में और मैं आपके साथ विदिशा शांडिल्य। कृषि कानून बिल के विरोध में किसानों के धरने प्रदर्शन में फिर से भीड़ बढ़नी शुरू हो गई है। इतना ही नहीं, भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत ने ऐलान भी कर दिया है कि वे किसी भी सूरत में आंदोलन से पीछे नहीं हटेंगे। साथ ही ये भी कहा गया है कि वह किसानों के मुद्दों पर सरकार से बातचीत करेंगे। आज शुक्रवार को सुबह 11 बजे मुजफ्फरनगर में महापंचायत भी होनी तय हो गई है। गौरतलब है कि पुलिस 26 जनवरी को ट्रैक्टर किसान रैली में हुए उपद्रव को लेकर एक्शन में चल रही है। उधर बीती रात गाजीपुर बॉर्डर पर भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत के इमोशनल दांव के बाद किसान आंदोलन और तेज होता नजर आ रहा है। यहाँ यह भी बता दें कि गाजीपुर बॉर्डर पर गुरुवार तक ऐसा माहौल बन गया था कि किसानों को घर भेज दिया जाएगा, लेकिन आधी रात को पुलिस को लौटना पड़ा क्योंकि किसानों ने आंदोलन तेज करने की तैयारी शुरू कर दी थी। अगर अगली बात करें तो किसान नेता राकेश टिकैत एक बार तो अधिकारियों के साथ बैठक के बाद धरना स्थल से हटने को तैयार हो गए थे, लेकिन नंदकिशोर अपने समर्थकों के साथ धरना स्थल के पास पहुंच गए। भाजपा विधायक नंदकिशोर की एंट्री से मामले ने नया मोड़ ले लिया, क्योंकि उन्होंने पुलिस से कहा कि आंदोलनकारियों को रविवार तक हटा ले वरना हम हटाएंगे। इसके बाद टिकैत का मन बदल गया और वो भी भड़क गए। उन्होंने कहा कि अब तीनों काले कानून को निपटारा करके ही लौटेंगे। वहीं इसका असर यह हुआ कि लाठी और गोली वाले बयानों से विवादों में आए टिकैत इमोशनल दांव भी खेल गए। उन्होंने रोते हुए कहा कि मुझे मारने की साजिश रची जा रही है, मैं खुदकुशी कर लूंगा, देश के किसानों को बर्बाद नहीं होने दूंगा। गाजीपुर बॉर्डर पर बदले हालात को देखते हुए रात 10 बजे मुजफ्फरनगर के सिसोली गांव में राकेश टिकैत के घर पर गाजीपुर कूच के नारे लगाती भीड़ भी जुट गई, जिससे भी आंदोलन में एक नया मोड़ आया। कहा जाए तो शायद गलत नहीं होगा। रात 11 बजे से मेरठ, मुजफ्फरनगर, गाजियाबाद, शामली और बागपत से लोगों ने गाजीपुर के लिए कूच करना शुरू कर दिया। हरियाणा के भिवानी से 1000 ट्रैक्टरों पर किसान रवाना भी हो गए। बताया तो ये भी जा रहा है कि दोनों राज्यों में हालात बिगड़ते देख गाजीपुर बॉर्डर पर कार्रवाई के आदेश का इंतजार कर रही पुलिस फोर्स पीछे हटनी शुरू हो गई। बताते चले कि गाजीपुर बॉर्डर पर पुलिस ने गुरुवार शाम 4 बजे धरना स्थल को चारों तरफ से सील कर दिया था। वहां पर भारी पुलिस बल भी तैनात कर दिया गया था। किसानों को हटने का नोटिस भी थमा दिया गया था। अफसरों ने कहा कि धरना हटा कर रहेंगे। अगर अब यहाँ यूं भी कहा जाए कि टिकैत के आंसुओं से दोबारा किसान आंदोलन खड़ा हो गया है, गाजीपुर में किसान जुटने लगे हैं, तो शायद गलत नहीं होगा। बताते चले कि उत्तर प्रदेश सीमा पर गाजीपुर की हवा को गुरुवार दोपहर तक आत्मसमर्पण की भावना ने रोक दिया था। हजारों किसान जो 2 महीने से दिल्ली की सीमाओं पर डेरा जमाए बैठे थे, उन्होंने मान लिया था कि जल्द ही प्रदर्शन स्थल खाली हो जाएगा।
26 जनवरी की हिंसा के बाद भारी संख्या में पुलिसकर्मी सुबह से ही प्रदर्शन स्थल पर पहुंच रहे थे। जल्द ही खबर आई कि गाजियाबाद डीएम ने किसानों को मौखिक रूप से अल्टीमेटम जारी कर दिया है कि वो रात तक धरना स्थल छोड़ दे। प्रदर्शन स्थल पर बुधवार से ही बिजली और पानी की कटौती चल रही थी। डीएम के आदेश के बाद प्रदर्शन स्थल खाली करने का संकेत साफ था, मगर शाम होते होते माहौल बदल गया। शाम को भारतीय किसान यूनियन के नेता गाजीपुर पहुंचे और जनता को संबोधित किया। वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों और जिला प्रशासन से किसानों की बातचीत हुई और तभी सब चीजें बदल गई। सभी अटकलों के बावजूद बीकेयू नेताओं ने घोषणा कर दी कि कुछ भी हो जाए वो आत्मसमर्पण नहीं करेंगे और कृषि कानून का विरोध जारी रहेगा।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.